एक बार फिर से स्वागत है आपको हमारे इस tech three sixty zone dot com YouTube channel पर। और अगर आप एक मोबाइल ऐप डेवलपर है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। अगर आपके पास एक ऐसा पीसी है या फिर लैपटॉप है जिसका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन इतना अच्छा नहीं है और जब आप अपने ऐप को रन करते हैं एमुलेटर के अंदर तो वो सही से वर्क नहीं करता है या फिर आ, जो भी आपके पास एमुलेटर है वो सही से काम भी नहीं कर रहा है, तो ऐसे में ये वीडियो है आपका सोल्यूशन। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे स्क्रिप्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि एक ओपन सोर्स स्क्रिप्ट है और इस स्क्रिप्ट के मदद से आप बिना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करें अपने सिस्टम पर अपने कोई भी मोबाइल की स्क्रीन को मिरर कर सकते हैं, चाहे वो एंड्रॉयड हो या फिर आईफोन हो या फिर किसी दूसरे ओएस का फ़ोन हो। आप आराम से इस स्क्रिप्ट के मदद से अपने मोबाइल की स्क्रीन को अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है और आपका टाइम भी बहुत बच जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन सा स्क्रिप्ट है जो कि मैं बताने जा रहा हूँ आप लोगों को। तो देखिए, ये एक ओपन सोर्स स्क्रिप्ट है और काफ़ी सारे लोगों ने मिलकर इसको बनाया है और इसको इस्तेमाल करने के लिए कोई भी सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली क्या करना है, गूगल पे जाना है और यहाँ पे लिखना है एस सी और पी वाई, ये वाला पहला वाला जो ऑप्शन है ना Scrcpy, और इसको आपको सर्च कर लेना है। यही है इस ओपन सोर्स प्रोजेक्ट का नाम। जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है जिसके मदद से आप स्क्रीन मिररिंग कर सकते हैं और ये एंड्रॉयड डिवाइस के लिए भी अवेलेबल है, विंडोज़, मैक्स और लिनक्स जो सिस्टम है कंप्यूटर से, उन सभी में ये काम करता है। और इसको बनाया है जेनी मोबाइल ने, और जो कि आपको पता है कि जेनी मोशन करके भी एक एमुलेटर आता है जो कि उसी को भी जेनी मोबाइल ने बनाया है। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको सिंपली इस पहला वाला लिंक जो है उसको ओपन करना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे अलग-अलग डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा अलग-अलग एनवायरनमेंट के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाला स्क्रीनशॉट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी चीज़ें हैं वो पहले बताया गया है, रिक्वायरमेंट्स आप देख सकते हैं और ऐप आप कैसे ले सकते हैं। तो अगर आपके पास विंडोज़ है तो डायरेक्टली इस वाले डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्टली ऐप ले सकते हैं। लिनक्स है तो इस कमांड की मदद से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं विंडोज़ के लिए ये जो देख, आपको डाउनलोड का बटन मिल रहा है ना, एक्चुअली ये क्या करेगा कि डायरेक्टली आपको जो एप्लीकेशन है वो प्रोवाइड कर देगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ स्क्रिप्ट को ले जिसके मदद से आप सिर्फ अपने स्क्रीन को मिररिंग कर पाए, तो आपको आना होगा विंडोज़ सेक्शन में और इस डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करना होगा। इस तरीके से अगर आप मैक है तो यहाँ पे आइए और ये जो भी बताया गया है उन सभी को आपको परफॉर्म करना होगा और रन करने के लिए ये वाला कमांड आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। फीचर के बारे में भी बताया गया है और कैप्चर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बताया गया है, कनेक्शन वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। तो आप इन सभी को देख सकते हैं। विंडोज़ के लिए आप देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन वगैरह दिया गया है। ये जो कॉन्फ़िगरेशन बताया गया है ये अगर आप खुद से कोई भी डिज़ाइन वगैरह करना चाहते हैं या फिर कुछ भी नया करना चाहते हैं तो इन सारे प्रॉपर्टीज़ को आपको यूज़ करना होगा। लेकिन हमें यह सब नहीं चाहिए, हम चाहते हैं कि सिर्फ हमारा जो मोबाइल है वो कनेक्ट हो जाए हमारे लैपटॉप के साथ या फिर डेस्कटॉप के साथ। तो इसके लिए आपको ऊपर जाना होगा विंडोज़ सेक्शन में और जो लिंक मैंने पहले बताया था उस लिंक पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह रहा लिंक, तो आपको सिंपली इस लिंक पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं ये डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। अभी नेटवर्क फेल्ड आ रहा है तो इसको इग्नोर करते हैं और इसको आप आराम से यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने इसको पहले से डाउनलोड कर लिया है, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये रहा वो फाइल। जब आप इसको पहले बार डाउनलोड करेंगे तो ये जिप फाइल में होगा, तो इसको आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिएगा। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको इस तरीके से फोल्डर मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको वो सभी स्क्रिप्ट्स मिल जाएगा। इन स्क्रिप्ट्स की मदद से आप अपने मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हैं। तो मोबाइल को कनेक्ट करना भी ईजी है। आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपने यूएसबी के साथ अपने मोबाइल को कनेक्ट कर लेना होगा और कनेक्ट करने के, कर लेने के बाद जो फाइल ट्रांसफरिंग ऑप्शन है उसको भी एनेबल कर लेना है और साथ ही साथ आपको जो डिबगिंग मोड है अपने मोबाइल का उसको भी एनेबल कर लेना है। इन दोनों ही चीज़ों को आपको एनेबल करना है और उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। तो अभी मैंने अपना जो मोबाइल है उसको कनेक्ट कर लिया है और आपको सिंपली क्या करना है, कनेक्ट कर लेने के बाद ये जो scrcpy dot E X E file आपको मिल रहा है इसमें डबल क्लिक करना है। जैसे डबल क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके से कमांड पर ओपन होगा और यहाँ पे कुछ जो भी इंफॉर्मेशन है वो ले लिया जाएगा और ऑटोमेटिकली आपका जो mobile_screen है वो कनेक्ट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं आपको ना ही कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, ना ही कोई भी सेटिंग्स करना है। सिंपली आपको आपके मोबाइल को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेना है यूएसबी से और उसके बाद जो डिबगिंग मोड है उसको एनेबल कर लेना है और कुछ इस तरीके से आपका जो मोबाइल का स्क्रीन है आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आप कोई भी काम कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं नोटिफिकेशन ड्रॉअर में भी जा सकता हूँ या मैं सेटिंग पे भी जा सकता हूँ क्लिक करके, यानी कि ये पूरा मोबाइल में जो भी आप करते हैं वही सब कुछ काम आप यहाँ पे कर सकते हैं। बैक भी मैंने आसानी से कर लिया है, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो अगर आप एक ऐसा एप्लीकेशन चाहते हैं जहां पर आप काफ़ी सारे एप्लीकेशन से videos या फिर इमेजेस को डाउनलोड कर सके, तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा free video डाउनलोडर। तो यहाँ पे क्लिक करके आप videos, इमेजेस जो भी है वो डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे वो Facebook से हो, Instagram से हो या फिर व्हाट्सएप से हो। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑटो सेव का भी ऑप्शन है। तो अगर आपके पास कोई भी लिंक है तो इस लिंक को यहाँ पे पेस्ट करिए। पेस्ट करने के बाद ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आप डायरेक्टली Facebook से डाउनलोड करना चाहते हैं तो Facebook पे क्लिक करिए और लॉगिन हो जाइए और जिस भी आप वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं उस वीडियो पे क्लिक करिए, यानी कि प्ले करिए, तो ऑटोमेटिकली डायलॉग आ जाएगा। उस डायलॉग में आपको एच डी और जो नॉर्मल मोड है वो मिल जाएगा। तो जिस भी मोड में आप डाउनलोड करना चाहते हैं डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा आप व्हाट्सअप जो क्लीनर है उसको भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कौन सा फाइल आपके पास है या नहीं। इस तरीके से आप Instagram में जो स्टेटस वगैरह है वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको सिंपली Instagram के साथ लॉगिन हो जाना चाहिए और आप देख सकते हैं ये सभी ऐप्स सपोर्ट करता है ये एप्लीकेशन। तो अगर आपकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, सुझाव है तो जरूर से कमेंट में लिखना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और जी हाँ दोस्तों, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर ले। Thank you.